हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टो में चैनल आज हम बनाएंगे यह पचमेल डाल तो यह देखिए हमने अरहर की डाल ले लिए यह देखिए अरहर की डाल है यह लाल मसूर है यह चना है यह मटर है यह उरद है यह काली उरद है अब देखिए अब हम इसको शुरू करते हैं बनाना देख गई लेकिए पशमेल दाल जो थी धूल लिये देखे जैसे सकते हैं अब हम इसमें नमक डाल को चड़ा देंगे इसको डाल को अपने हिसाप से आप नमक डाल सकते हैं तो देखिए हमने नमक डाल लिए अब हम कूकर को पैक करेंगे और गैस पे चड़ा देंगे ये दो सीटी आ चुकी है अब हम इसको उतार देंगे तो देखिए फ्रेंड दाल ये हो चुकी है अब हम इसमें मसाला एट करेंगे तो देखेए देखेए फ्रेंड हमने प्याग इपकटकर लिये और यह टमाटर है और यह लीकर ये गरम मसाला है हलिफी के पीसा हुए मिर्चा है और यह दंन्यच पावडर है कि अतीन सूखा मिर्चा है अब देखिए आप देख सकते हैं तेल हीट हो चुगा है अब हम इसमें मिर्चा डाल देंगे फिरम प्याज डाल देंगे तो देखे प्याज लाल हो रही है इसको एग्दम प्रांग करेंगे तो देखे प्याज जो हमारी लाल हो चुकी है अब हम इसमें तमाटर डाल देखे तमाटर तभी अच्छे से बोल मेंगे तो देखिए वे हो शिता है तमाठा अब हम इसमें मसाला एक कर देंगे जो मसाला में दिखाया था इसमें पानी डाल लेंगे नहीं तो मसाला जल जाएगा इसमें से एक पत्ता भी डाल लेंगे एक रिस्कून हम आमचूर पॉडर भी डाल देंगे यह हम भूल गए था देखिए मसाले का इतना अच्छा कलर आ गया रहा है बहुत बढ़ना पिसको गूनेंगे मसाला एकड़ी हो चुका है अब हम इसमें डाल को आइट कर देंगे अब हम इसको अच्छे से चला देंगे देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा गया है अब हम इसको पांच मेंट और पका लेंगे तो देखिए दाल खौल चुकी है अब हम इसको उतार देंगे तो देखिए हमने यह देशी गी डाल लिया है तड़का लगाने के लिए दाल में तो यह देखिए गी हो चुका है अब हम इसमें सुखा मिर्चा डाल देंगे तो यह देखिए तड़का हमारा हो चुका है अब हम इसको दाल में अब हम इसको शर्व करेंगे तो देखिए गाई दाल को शर्व करेंगे खाने में बहुत टेश्टी है देखने में बहुत अच्छी है अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करिए सेर जरूर करिए और हमारे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब भी करिए थाइंक यू